दोस्तों, सब्जियों का ये जो आप प्लॉट देख रहे हैं, इसमें हमने दो ड्रेंचिंग निकाली है चार दिन के भीतर। दो ड्रेंचिंग सब्जियों की उन फसलों में भी निकाली जो पाले की वजह से ज़्यादा काफ़ी हद तक ख़राब हो गई थी, और उन दोनों ड्रेंचिंग का मुझे काफ़ी शानदार रिजल्ट देखने को मिला। यानी पहला ड्रेंचिंग जो हमने लिया था वो लिया था सल्फ़र, जिसमें 65 परसेंट आता है और उसके अंदर टेबुकोनाजोल जो होता है वो 10 परसेंट आता है, यानी कि मैंने टेबुल लिया था, उसका एक ड्रेंचिंग किया और दूसरा ड्रेंचिंग मैंने हुमिक एसिड का निकाला। ये दोनों ड्रेंचिंग निकालने के बाद में यानी कि चार पाँच दिन में मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जो tar kakdi की फसल, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था, जो फसलें हमारी काफ़ी हद तक बर्बाद हो गई थी, काफ़ी हद तक ख़राब हो गई थी, भाई उनमें काफ़ी अच्छा फुटान देखने को मिला है। और ये दोनों ड्रेंचिंग करने के बाद में रिजल्ट कैसे है मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये एक प्लांट देखिए आप, पूरा प्लांट जो है ये पूरी तरह से ख़राब हो गया था और यहाँ पर आप ये देखिए कितने सारे ब्रांचेज इसमें निकलने शुरू हो गए हैं। और ये जो ड्रेंचिंग हमने जो दोनों ड्रेंचिंग किए थे लगभग चार पाँच दिन पहले किए थे, और यहाँ पर देखिए हर एक प्लांट में आपको नई ब्रांच निकलती हुई दिखेगी, नया फुटान जो है वो आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए यहाँ पर क्या प्लांट है, कुछ भी नहीं था, काफ़ी छोटी अवस्था में था और पूरा बेचारा ख़राब हो गया था सर्दी की वजह से। लेकिन यहाँ पर देखिए इसमें भी जो है फुटान हो गया है। यहाँ पर देखिए आप कंटिन्यू हर एक प्लांट में आपको फुटान देखने को मिलेगा। कुछ दिन पहले मैंने दिखाया था, चार दिन पहले एक किसान भाई कमेंट करके बता रहे थे कि भाई ये जल जाएंगे, नहीं बचेंगे, कि फुटान जो हो रहा है वो भी ख़राब हो जाएगा दो तीन दिन में। लेकिन देखिए यहाँ पर कमेंट करने से कुछ नहीं होगा भाई। यहाँ पर देख लीजिए आप, ये देखिए हर एक प्लांट में मैं आपको ये देखिए उस दिन ये जो जो फुटान मैं आपको दिखा रहा था उस वीडियो में काफ़ी छोटा छोटा दिख रहा था, दिख ही नहीं रहा था, मतलब काफ़ी ऐसा लग रहा था यहाँ से फूटेगा, लेकिन यहाँ पर आप फिलहाल जो है वो काफ़ी अच्छा फुटान यहाँ पर देख पा रहे हैं। यानी हर एक प्लांट ये, ये देखिए एक तरह से यहाँ पर ब्रांच ही निकल गई है, ये देखिए ये भी एक तरह से काफ़ी अच्छा फुटान हो रहा है। और ये देख लीजिए यहाँ पर, इसमें भी यहाँ पर देखिए आप ये फुटान हो रहा है। यानी हर एक प्लांट में आपको काफ़ी अच्छा फुटान देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये रिजल्ट जो मिले हैं मुझे, ये मिले हैं ये दोनों ड्रेंचिंग करने के बाद में। ये जो फसलें हमारी ख़राब हो गई थी उसके बाद में मैंने एक वीडियो भी डाला था, प्रॉपर वीडियो बनाया था, उसमें मैंने बताया था किसान भाइयों को कि जिन किसान भाइयों की फसलें सर्दियों से प्रभावित हो चुकी हैं, पाले वगैरह की वजह से मतलब ज़्यादा ख़राब हो चुकी हैं या कुछ हद तक ख़राब हुई हैं, तो आप अपनी सभी तरह की फसलों में जो है सल्फर का एक ड्रेंचिंग करें और उसके बाद में एक ड्रेंचिंग ह्यूमिक एसिड का कर देंगे, तो भाई आपको इस तरह के रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। आपकी फसलें जो है फिर से ग्रो करने लगेंगी। प्रूफ जो है वो मैंने आपको बराबर दिखा दिया है किस तरह से कितने दिन हुए हैं पाले गिरे हुए, लगभग चार पाँच दिन ही हुए हैं। चार पाँच दिन के अंदर आपकी फसलों में इतना मतलब बदलाव अगर देखने को मिल रहा है तो भाई रिजल्ट तो काफ़ी अच्छे हैं। अगर आपने नहीं किया है इस तरह का ड्रेंचिंग तो फिलहाल अपनी सब्जियों में ये ड्रेंचिंग करें। अगर आप भी इस तरह के ड्रेंचिंग करेंगे तो आप अपनी फसलों में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देख सकते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।